Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग की पढ़ाई बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी और हम भी आपके पीछे एकदम लगे हुए हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं अपनी तरफ से ताकि यार आप लोग का जो बोर्ड एग्जाम्स है वो बेहतरीन जा सके। और टेंथ वालों आपको मैं बताना चाहूंगा कि यार ऑलरेडी आप लोग के लिए जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं उसके जितने भी चैप्टर्स होते हैं वो सभी चीज हमने ऑलरेडी बना के कंप्लीट किए हुए हैं पिछले साल तक, लेकिन इस साल हमने वापस से दोबारा वही चीज आपको पढ़ाना शुरू किया, साइंस एंड मैथ्स सब्जेक्ट। तो साइंस के भी वीडियोस कंटिन्यूस मिल ही रहे होंगे आपको और मैथ्स के तो ऑलमोस्ट आप देखोगे तो 50-60% से ज्यादा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारा एक्चुअल में चल क्या रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले टेंथ स्टैंडर्ड के मैथ्स टू सब्जेक्ट ज्योमेट्री सब्जेक्ट का हमारा थर्ड चैप्टर circle चल रहा था, इसका हमारा आज नौवां Lecture है, नाइन्थ Lecture है और ये है प्रैक्टिस सेट नंबर 3.4 का सेकंड पार्ट। यानी कि हमने प्रैक्टिस सेट 3.4 को स्टार्ट किया था प्रीवियस Lecture में, जिसमें हमने चार एग्जांपल देखे थे। आज अगेन अगेन चार एग्जांपल देखेंगे और ये पूरा प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट करेंगे। तो आप लोगों को बस वीडियो को एंड तक देखना है, ठीक है। तो हमारी तरफ से हम मेहनत कर रहे हैं दोस्तों, बस आप लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप भी अच्छी तरीके से हार्ड वर्क करते रहिए, keep studying hard and board exams के लिए ऑल द वेरी बेस्ट। जितना हो सके पढ़ते रहो, पूरा कॉन्टेंट है हमारे चैनल पे, बस आपको पढ़ाई करते रहना है, ठीक है। Instagram पे अभी तक मुझसे जुड़े नहीं हो यार तो please follow me on Instagram, link is also given in the description box. वहां पे मुझसे कनेक्ट हो जाओगे तो बहुत ज्यादा बेटर होगा, बहुत सारी चीजें आपको पता चलेगी, ठीक है। जरूर से फॉलो कर लेना। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो Lecture हमारा पहला जो क्वेश्चन जो पूछा है हम लोग को, देखो ध्यान से, सबसे पहले जो प्रैक्टिस सेट नंबर 3.4 था, अगर आपको याद आ रहा होगा कि ये जो प्रैक्टिस सेट नंबर 3.4 है इसमें हमने चार एग्जांपल किया था, तो आज पांचवें एग्जांपल से हमें शुरुआत करना है। तो पांचवा एग्जांपल अगर आप देखोगे क्या बोल रहा है कि prove that any rectangle is a cyclic quadrilateral. मतलब हमको बोला है कि कोई भी रेक्टेंगल होता है वो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है। तो सबसे पहले तो यार हमको सोचना पड़ेगा कि कोई भी रेक्टेंगल कैसे ले ले हम लोग। तो लेट सपोज कि मैं एक रेक्टेंगल को ड्रॉ कर रहा हूं, यहाँ पे ये मेरा एक रेक्टेंगल है, समझ में आ रहा है दोस्तों। यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रहा हूं एक रेक्टेंगल को, इसका नाम आपको दो जो देना है वो आप दे सकते हो, समझ लो मैंने नाम दे दिया ए बी सी डी, ठीक है। अब ये क्या है, एक रेक्टेंगल है, क्योंकि क्वेश्चन में बोल के रखा है कि कोई भी रेक्टेंगल साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है, ऐसा प्रूफ करके दिखाओ। तो हमने मान लिया कि let let A B C D जो है क्वाड्रिलेटरल, यहां पे ऐसा लिखो, let let quadrilateral A B C D is a rectangle. और एक चीज हम जानते हैं कि कोई भी क्वाड्रिलेटरल अगर रेक्टेंगल होता है तो उसके चारों के चारों एंगल क्या होते हैं, 90 डिग्री होते हैं। तो देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि एंगल ए जो होगा वो एंगल बी के बराबर होगा और एंगल सी जो होगा वो एंगल डी के बराबर होगा, और ये चारों के चारों एंगल होंगे 90 डिग्री, करेक्ट है। ये चारों के चारों एंगल क्या होंगे दोस्तों, 90 डिग्री होंगे। अब ये 90 डिग्री होने के कारण हम लोग क्या, रीजन आपको बताना जरूरी है, ये आपने बोला 90 डिग्री, लेकिन क्यों, that is angles of rectangle, angles of rectangle. क्यों रीजन बताना पड़ता है ना, देखो ज्योमेट्री जब आप पढ़ते हो, ये सेकंड पार्ट है ना मैथ्स का, ज्योमेट्री है, तो जब भी आप सेकंड पार्ट पढ़ते हो, लिखते हो मैथ्स में, हमेशा याद रखना रीजन लिखना जरूरी है कि क्यों आया ये चीज। तो 90 क्यों है, क्योंकि वो एंगल से रेक्टेंगल का, और हर एंगल रेक्टेंगल का 90 डिग्री होता है, ठीक है। तो एंगल एबीसीडी 90 डिग्री है। अब एक और चीज मैं यहां पे कर सकता हूं कि यहां पे समझ लो मैं एक एंगल ए जो ले रहा हूं और यहां पे जो एंगल सी जो ले रहा हूं, इन दोनों को, इन दोनों को अगर मैं प्लस करूं, लेट सपोज मैं प्लस करता हूं एंगल ए को प्लस करता हूं एंगल सी को, तो क्या हो जाएगा मुझे बताओ। एंगल ए कितना है, 90 डिग्री है, एंगल सी कितना है दोस्तों, अगेन 90 डिग्री है, ठीक है। इन दोनों को प्लस करूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, 180 आ जाएगा, 90 प्लस 90 180। तो मैं सिंपली क्या बोल सकता हूं कि जो मेरा एंगल ए है प्लस एंगल सी जो है इज इक्वल टू कितना आ रहा है दोस्तों, 180 डिग्री आ रहा है। इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर 1, इसको मैं एक इक्वेशन नंबर 1 मान लेता हूं और एक बॉक्स बना देता हूं, ठीक है। ये समझ में आ गया, ठीक है। अब एक और चीज है यहाँ पे कि एंगल जो बी है और ये जो एंगल डी है यहां आपको दिख रहा है, तो इसको भी अगर मैं प्लस करूं, angle B plus angle D को मैं प्लस करूं तो ये भी हो जाएगा दोस्तों 90 degree plus 90 degree, that will be equal to what, 180 degree हो जाएगा दोनों मिला के। तो हम लोग एक और चीज बोल सकते हैं कि जो एंगल बी है प्लस एंगल डी है, इन दोनों को मैं प्लस करूंगा तो ये भी 180 डिग्री आएगा, और इसको मैंने मान लिया इक्वेशन नंबर 2 और इसको भी एक बॉक्स में डाल देता हूं, ठीक है, समझा। अब मैं क्या बोल सकता हूं, अगर आप ध्यान से पढ़ रहे हो, हमारा लेक्चर्स आपने देखे, इसके पहले के भी टॉपिक्स आपने अगर आपने पढ़े हैं, तो हमारा एक थ्योरम था जिसको बोलते हैं हम लोग कन्वर्स ऑफ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, जिसमें हमने क्या पढ़ा था, जिसमें हमने पढ़ा था कि अगर कोई भी एक क्वाड्रिलेटरल के अंदर अगर उसके अपोजिट एंगल्स को अगर प्लस किया जाए और वो 180 आ जाए, यानी कि opposite angles are supplementary, opposite angles of a quadrilateral, if opposite angles of a quadrilateral are supplementary then it is it will be a cyclic quadrilateral. तो हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पे क्लियर कट, क्लियर कट क्या बोल सकते हैं कि देयरफॉर कि quadrilateral A B C D is a cyclic quadrilateral. ये क्या है दोस्तों, ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। रीजन क्या बताओगे, रीजन ये बताओगे that is converse of, converse, C O N V E R S E, converse of, converse of what, cyclic quadrilateral theorem, cyclic quadrilateral theorem. Obviously ना हमने साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल थ्योरम पढ़ा था, क्या था साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल थ्योरम में कि अगर कोई एक रेक्टेंगल है, ठीक है, इसमें से Circle पास हो रहा है और ये एंगल और ये एंगल जो है एक दूसरे को सप्लीमेंट्री रहेंगे तो वो क्या रहेगा, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल रहेगा। तो यहां पे भी वही चीज हो रहा है ना कि ए और सी एक दूसरे से अपोजिट है और ए और सी को प्लस करके 180 आ रहा है, बी और डी एक दूसरे को अपोजिट है और बी और डी को प्लस करके 180 आ रहा है, मतलब ये दोनों के दोनों क्या है, सप्लीमेंट्री एक दूसरे से। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि by the converse of cyclic quadrilateral कि हमारा जो क्वाड्रिलेटरल एबीसी है वो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। हेंस प्रूफ, ये हमने प्रूफ करके दिखा दिया। क्लियर है, कितना सिंपल था दोस्तों, कितना सिंपल था, है कि नहीं? तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ।
कंप्लीट है, क्लियर है? बहुत ज्यादा सिंपल एग्जांपल्स, ऐसे एग्जांपल एग्जाम में ज्यादातर पूछे जाते हैं दोस्तों। जी हाँ, एक लाइन का क्वेश्चन है कि प्रूफ करो हर रेक्टेंगल साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है, तो हमने प्रूफ कर दिखा दिया कि जितने भी रेक्टेंगल्स होते हैं वो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होते हैं। करेक्ट है, समझ में आ गया? आगे बढ़ जाएं, चलो अगले क्वेश्चन पे जाते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। देखो एक क्वेश्चन दिया हुआ है सिक्स वन, एक फिगर है, ठीक है, altitude Y N Y Z है, यहाँ पे वाई जेड, ओके ये वाई जेड अल्टीट्यूड है और एक एक्स टी मेरा एल्टीट्यूड है, एक ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे X W X Y, this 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 part is W X Y, ये टोटल ट्रायंगल है। हमें पूछा है कि W Z P T is a cyclic, W Z P T किधर दिख रहा है आपको, थोड़ा सा कलर चेंज करता हूं यहाँ पे मैं, देखो डब्ल्यू जेड, ठीक है, this is P and T, ये जो आपको क्वाड्रिलेटरल दिख गया, मैंने रेड कलर का दिखा दिया। हमको पूछा है कि ये जो पूरा ट्रायंगल है, पूरा इसमें बहुत सारी चीजें दी हुई है, अल्टीट्यूड्स दिया है, जो भी दिया है, लेकिन क्वेश्चन हमें पूछा है कि ये जो हिस्सा है that is W Z P T का जो हिस्सा है ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ऐसा प्रूफ करके दिखाना है। प्रूफ करके दिखा सकते हैं, कैसे करेंगे, करेंगे यार, टेंशन मतलब है, स्टेप बाय स्टेप जाएंगे तो आएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। फिर पॉइंट एक्स जेड टी और वाई जो है, कहां गया, एक्स जेड टी और वाई, ये जो है ये कौन साइक्लिक है, कौन साइक्लिक, चलो ठीक है ये भी प्रूफ करके दिखा देंगे, कोई बात नहीं। तो सबसे पहला फर्स्ट वन हम लोग सॉल्व करते हैं, नंबर वन फर्स्ट वन हम लोग सॉल्व करते हैं। ध्यान से देखना, अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग को क्या प्रूफ करना है दोस्तों, यहाँ पे ये चीजें जो है वो प्रूफ करनी है कि जो क्वाड्रिलेटरल है डब्ल्यू जेड पी टी ये क्या है हमारे लिए, साइक्लिक है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप अगर मैं बात करूं यहाँ पे कि यहाँ पे जो सेगमेंट वाई जेड जो दिख रहा है आपको, ठीक है, ये जो वाई जेड है ये परपेंडिकुलर है डब्ल्यू एक्स से, ये आपको दिख पा रहा होगा कि ये वाई जेड जो लाइन आ रही है, कौन सी लाइन, ये वाई जेड वाली लाइन आ रही है, ये इस डब्ल्यू एक्स से क्या है, परपेंडिकुलर है। तो मैं क्या लिख सकता हूं दोस्तों, मैं लिख सकता हूं कि Y Z segment Y Z is perpendicular to segment W X या फिर एक्स डब्ल्यू, जो भी आपको बोलना है बोल लो, डब्ल्यू एक्स लिखो या फिर एक्स डब्ल्यू लिखो, बात एक ही है। तो सेगमेंट डब्ल्यू एक्स से क्या है वो एक तरीके से परपेंडिकुलर है, और इसमें जो ये जो आपको दिख रहा है पी जेड और डब्ल्यू, यानी कि ये जो एंगल आपको दिख रहा है, ये एंगल ये कितना होगा मुझे बताओ, ये एंगल कौन बताएगा कितना होगा। अगर मैं इसको रफ करूं, अगर आप थोड़ा भी ध्यान लगा के देखोगे, रेड कलर से मैं लिखता हूं आपको कि ये एंगल जो है ये 90 डिग्री दिया हुआ है, तो ऑब्वियसली ये एंगल भी कितना होगा, 90 डिग्री होगा, करेक्ट है, होगा कि नहीं होगा। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरा जो एंगल है मेरा पी जेड डब्ल्यू वाला, कौन सा वाला, P Z W, this is P Z, मतलब ये वाला एंगल, कौन सा, ये वाला पी जेड डब्ल्यू वाला, तो एंगल मेरा पी जेड डब्ल्यू जो है वो 90 डिग्री होगा, करेक्ट है, ये 90 डिग्री होगा। अब एक चीज मैं कर सकता हूं, इसको मैं इक्वेशन नंबर वन नाम दे देता हूं, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। सेम उसी प्रकार अगर आप देखोगे, उसी प्रकार आप देखोगे ये जो दिख रहा है आपको एक्स टी और ये डब्ल्यू वाई, ये भी एक दूसरे से परपेंडिकुलर है, तो मैं क्या लिख सकता हूं यहां पे कि जो मेरा सेगमेंट है एक्स टी नाम का वो परपेंडिकुलर है सेगमेंट किससे, डब्ल्यू वाई से, ये देखो एक्स टी डब्ल्यू वाई से परपेंडिकुलर है। सेम इसी प्रकार तो हमारा ये जो एंगल बन रहा है दोस्तों, कौन सा एंगल बनेगा, यहां पे आप देखो कि हमारा जो एंगल बन रहा है that is P T और W, मतलब ये जो एंगल बनेगा वो भी 90 डिग्री होगा। तो हम लोग लिख सकते हैं कि P, T और W ये भी क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू 90 डिग्री हो जाएगा। और इसको मैं मान लिया इक्वेशन नंबर 2। कौन सा कौन सा कौन सा कौन सा बना, देखो ध्यान से, तो मैं पूरा रफ करता हूं अभी। अब देखो ध्यान से, देखो कौन सा बोला मैंने, PZW मतलब ये वाला एंगल, PZW मतलब ये वाला एंगल, और दूसरा मैंने क्या बताया, angle PTW, this is P, this is T and this is W, मतलब ये वाला एंगल, ये दोनों क्या है 90 डिग्री है। और अगर मैं इन दोनों को प्लस करूं, कौन सा एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला, देखो एक दूसरे के सामने सामने अपोजिट अपोजिट, कुछ कनेक्शन हो रहा है अभी, मैंने क्यों किया ऐसा, कनेक्शन हो रहा है अपोजिट अपोजिट। तो मैं अगर दोनों को प्लस करूं, मतलब मैं लिखता हूं यहां पे एडिंग 1 एंड 2, तो क्या हो जाएगा कि angle PZW plus angle PTW, ये PZW ये PTW, ये दोनों को अगर मैं प्लस करूं तो क्या हो जाएगा, ये PZW का 90 है, PTW का भी 90 है, तो इन दोनों को मैं प्लस करूंगा तो ये हो जाएगा 180 डिग्री। तो मैं क्या बोल सकता हूं यहां पे, तो मैं क्या बोल सकता हूं, क्या बोल सकता हूं कि therefore angle PZW plus angle PTW that will be equal to 180 degree, इसको मैं बोल सकता हूं। और अगर ये ऐसा होता है तो ये और ये क्या है, एक दूसरे को सप्लीमेंट्री है, ठीक है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि अपोजिट एंगल्स क्या है, सप्लीमेंट्री है। तो मैं इधर पे क्या बोल सकता हूं कि देयरफॉर, कहां लिखूं, नीचे लिखता हूं, चलो इसको थोड़ा डब्बे को अच्छे से बनाता हूं पहले, रुको थोड़ा ना डब्बा अच्छे से बनाता हूं, देखो फिर यहां पे लिखता हूं देयरफॉर, क्या लिख रहा हूं मैं, देयरफॉर कि ये Z और T एक दूसरे को क्या हो गए, प्लस करके 180 हो गए, मतलब सप्लीमेंट्री है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये जो डब्बा होगा ये क्या होगा, ऑब्वियसली ये होगा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। तो देयरफॉर जो क्वाड्रिलेटरल है इसका नाम क्या है, P, सॉरी जो भी बोल लो आप, WZPT, यही पूछा था ना हम लोग को WZPT, तो वही लिखो आप। तो WZPT is a cyclic quadrilateral लिख दो यहां पे, खत्म कहानी, इज अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हमने लिख दिया, खत्म, आ गया आंसर। तो पहला हमने प्रूव करके दिखा दिया भैया कि WZPT जो क्वाड्रिलेटरल था ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। क्यों? क्योंकि इसका जो अपोजिट एंगल है ये 180 आ रहा है, मतलब सप्लीमेंट्री है। तो हमने ये चीज प्रूव करके दिखा दिया। तो सबसे पहला चीज हमने बता दिया कितनी आसानी से, समझ में आया कि नहीं आया। अब दूसरा चीज पूछा है कि जो पॉइंट एक्स, जेड और टी, वाई है ना, ये कौन साइक्लिक है। तो कौन साइक्लिक कैसे प्रूव करेंगे, देखो ध्यान से, देखो यहाँ पे एक सेकेंड, हाँ इसको रफ करो, ये इसका काम खत्म हो गया। अब हमारा दूसरा पार्ट शुरू हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब ये हो गया हमारा। यहां पे अगर आपको रीजन लिखना है ना कि ये कैसे आया, तो आप लिख सकते हो that is the converse of cyclic quadrilateral. ये जो PZW plus PTW is equal to 180 आया और हमने डायरेक्ट लिख दिया ना WZPT is a cyclic quadrilateral. तो रीजन क्या है उसका, by converse of cyclic quadrilateral, जो हमने इसके पहले के एग्जांपल में भी देखा, कन्वर्स ऑफ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सेकंड वन हम लोग देखेंगे कि यहां पे अगर आप देखोगे।
हाँ अब देखो ये एक चीज आपको दिख रहा है, ये ये एक एंगल दिख रहा है आपको एक्स जेड और वाई। अब इसको मैं रेड कलर से फिर से लिखता हूं, देखो ये देखो ये एक्स, ये जेड और वाई, इस ट्रायंगल को कंसीडर करो। इस ट्रायंगल में अगर आप देखोगे तो यहां पे आपको एक चीज दिख रहा है कि एंगल जो है, अब ये सेकंड वन कर रहे हैं हम लोग, तो एक ये जो एंगल बन रहा है एक्स जेड और वाई, मतलब ये एंगल कितना है 90 डिग्री है, तो एंगल एक्स जेड वाई जो है वो 90 डिग्री है। सेम उसी प्रकार एक्स टी और वाई जो है वो भी 90 डिग्री है, तो मैं लिख सकता हूं एंगल एक्स जेड वाई और एक्स टी वाई, ठीक है, is equal to angle X T Y, ये भी 90 डिग्री है ना, ये वाला भी 90 डिग्री है, तो एंगल एक्स जेड वाई लो या फिर एक्स टी वाई लो, दोनों के दोनों क्या है 90 डिग्री है। ये मैं ऐसा बोल सकता हूं, बिल्कुल बोल सकता हूं, करेक्ट है। इसको रफ करो अभी फिलहाल में, समझा ये चीज। देखो पूरा डायग्राम का ही खेल है, पूरा अच्छे तरीके से आप समझते रहो, अच्छे से समझ में आ जाएगा। पूरा जो चीजें होती है ना वो डायग्राम का ही खेल है, ठीक है। ये समझ में आ गया कि 90 डिग्री है। अब मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरे जो पॉइंट एक्स और वाई है, यहां पे आप देखो पॉइंट, रेड कलर लेता हूं, एक्स जो दिख रहा है आपको और ये जो वाई दिख रहा है, ये आपको पॉइंट एक्स और वाई जो है वो एक ही लाइन में आ रहे हैं ना, पॉइंट एक्स और वाई जो है ये एक ही लाइन में आ रहे हैं, तो मैं क्या बोल सकता हूं, point X and Y are on same line. वो भी कौन से लाइन पे है, एक्स वाई पे है, सेम लाइन एक्स वाई। ये जो लाइन एक्स वाई है पूरा का पूरा एक ही लाइन है ना, एक ही लाइन पे पॉइंट आ रहे, करेक्ट है। ये आपको इतना समझ में आ गया, ठीक है। अब मेरा जो पॉइंट एक्स जेड और टी और वाई है ना, देखो यहां पे एक्स जेड, ये टी और ये वाई, यहां पे अगर आप इसको कनेक्ट करोगे अच्छी तरीके से तो ये आपको समझ में आएगा कि जो पॉइंट एक्स और जेड और टी और वाई जो है ना ये कॉन्साइक्लिक है। देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो पॉइंट एक्स जेड और टी और वाई जो है ये क्या है, कॉन्साइक्लिक है। रीजन क्या बोल सकते हैं कि हम लोग कॉन्साइक्लिक क्यों है, क्योंकि अगर दो पॉइंट्स अगर इक्वल एंगल पे आ रहे हैं अलग अलग पॉइंट पे, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि वो चारों पॉइंट क्या होते हैं, कॉन्साइक्लिक होते हैं। तो मैं रीजन डायरेक्टली यहां पे लिख सकता हूं, करेक्ट है, समझ में आ गया। चलो ये हो गया हमारा सेकंड वन, सेकंड वन भी हमने प्रूव करके दिखा दिया। तो डब्ल्यू जेड पी टी भी साइक्लिक हो गया, ये हमने प्रूव करके दिखा दिया, और एक्स जेड टी वाई जो है वो भी कॉन्साइक्लिक है, वो हमने प्रूव करके दिखा दिया, करेक्ट है, समझ में आ गया। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा था, सिक्स कंप्लीट, ठीक है, क्लियर है। अब अगले क्वेश्चन पे जाते हैं, देखते हैं क्या पूछा हुआ है। और दो क्वेश्चन है, फिर ये पूरा प्रैक्टिस सेट कंप्लीट। अब देखो सातवां क्वेश्चन क्या पूछा है, इसको समझो पहले। क्वेश्चन को क्या बोल रहा है, एक फिगर दिया हुआ है, ठीक है चलो मान लिया। इसका आर्क एनएस जो दिख रहा है आपको, रेड कलर लेता हूं, एनएस किधर देखो, ये एन रहा और ये एस रहा, मतलब कौन सा आर्क, ये वाला आर्क। ये जो आर्क एनएस है इसका वैल्यू उन्होंने दे रखा है 125 डिग्री, ठीक है, 125 डिग्री दे रखा है उन्होंने। Measurement of arc EF, EF दिख रहा है ये वाला पार्ट इतनु सा, ये जो ईएफ दिख रहा है ये 37 डिग्री दे रखा है उन्होंने, चलो ठीक है। हमें बोल रहा है find the measure of NMS, तो ये एन, ये एम और ये एस, मतलब ये जो एंगल हमारा है ना एनएमएस, ये जो एंगल है ना ये हम लोग को निकालना है, ठीक है, निकाल सकते हैं बिल्कुल।
देखो ध्यान से क्या करना पड़ेगा उसके लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर आप देखोगे कि जो मेरा कॉर्ड जो है, यहाँ पे दो कॉर्ड बन रहा है, यहाँ पे कौन से कौन से, ठीक है, कौन से कौन से कॉर्ड बन रहे हैं, ई एन, ये वाला देखो, ये मेरा ई से लेके एन मेरा एक कॉर्ड है, और यहाँ से एफ से लेके एस, तो ई एन और एफ एस जो मेरा कॉर्ड है ना दोस्तों, ये यहाँ पे दोनों के दोनों एक्सटर्नली टच हो रहे हैं किस पे, ये पॉइंट एम पे। तो मैं क्या लिख सकता हूँ कि कॉर्ड ई एन, ये वाला कॉर्ड ई एन और ये जो मेरा एफ एस है एंड कॉर्ड एफ एस, ये दोनों कॉर्ड जो है टचेस पॉइंट एम, ये दोनों कॉर्ड आ रहे हैं यहाँ से यहाँ से और पॉइंट एम को टच कर रहे हैं, point, uh, touches the point M externally. कैसे टच कर रहे हैं भाई, एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, तो ये लिखना जरूरी है। तो अगर ये पॉइंट एक्सटर्नली टच कर रहे हैं तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो मेजरमेंट रहेगा एंगल एनएमएस का, जो ये पूरा हमारा जो एंगल है ना, ये देखो यहाँ पे ध्यान से फिर से, ये जो एंगल है ना एनएमएस वाला, तो ये पूरा जो एंगल रहेगा एनएमएस का, इसको मैं कैसे निकाल सकता हूं, क्योंकि वो एक्सटर्नली टच हो रहा है, तो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं कि वो हो जाएगा हाफ ऑफ द आर्क। अब ये किसका आर्क बनेगा, यहाँ पे ध्यान देखो, ध्यान दो, तो मेरा जो आर्क एनएस जो है, कौन सा वाला आर्क, ये जो एनएस वाला पार्ट है जो इसी से सबटेंड हो रहा है, तो मेजरमेंट ऑफ आर्क एनएस जो है इसका, लेकिन साथ ही में अगर आप ध्यान दोगे तो मुझे इसमें से माइनस करना पड़ेगा मेजरमेंट ऑफ आर्क ये वाला ईएफ वाला। तो यानी कि अगर आप कुल मिला के, कुल मिला के ये दोनों को माइनस करो, ये बड़े वाले आर्क एनएस को और इससे छोटा वाला ईएफ को माइनस करके उसका हाफ करोगे तो आपका जो एंगल आएगा वो आएगा एनएमएस। तो हम लोग क्या निकाल सकते हैं कि measurement of angle NMS is equal to one by two of NS का कितना है, एनएस का है 125 माइनस ईएफ का कितना है दोस्तों 37, दोनों को माइनस कर लो, देखो वहाँ पे कितना आएगा, measurement of angle NMS is equal to one by two, एक सौ पच्चीस में से सैंतीस माइनस करो, करो माइनस, कितना बचेगा देखो करके देखो, 125 में से 37 माइनस करना है, ठीक है, 15 में से 7 गया 8, 11 में से 3 गया 8 अगेन, ठीक है, और यहाँ पे 0, 88 बचेगा, करेक्ट है, करेक्ट है ना, 88 ही बचेगा ना, बराबर 88। तो हमारा यहाँ पे क्या आ रहा है 88, समझ में आ गया, माइनस करके 88 आ गया। अब यहाँ पे क्या करना है, हाफ करना है, तो मेजरमेंट ऑफ, देयरफॉर हम लोग बोलेंगे measurement of angle NMS is equal to half of 88, 88 का हाफ कितना हो जाएगा 44, तो हमारा एंगल आ गया measurement of angle NMS is equal to 44 degree, correct है, कितना सिंपल तरीके से आ गया। तो हमें जो पूछा था सिर्फ यही पूछा था ना कि एंगल एनएमएस को निकालो, तो ये तो छोटू सा एंगल है एनएमएस नाम का, उसका एंगल कितना आ गया दोस्तों 44 डिग्री आ गया, बेहतरीन तरीके से। क्लियर है, सिंपल है, इजी है। तो ऐसे एग्जांपल आते हैं एक मार्क्स या दो मार्क्स के लिए, जरूर से इसको प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग इस प्रैक्टिस सेट के आखिरी एग्जांपल की तरफ और इसको भी फटाफट से सॉल्व करते हैं और फिर आज का लेक्चर भी स्टॉप हो जाएगा। तो ये हमारा सबसे लास्ट वाला एग्जाम्पल, ध्यान से देख लेना। क्वेश्चन क्या पूछा है देखो, एक फिगर है जिसमें कॉर्ड एसी और डी दिख रहा है, ये एसी ये डीई दिख रहा है, इंटरसेक्ट हो रहे पॉइंट बी पे, ठीक है। एबीई 108 है, मतलब ये जो एंगल दिख रहा है आपको।
ए बी ई, ये जो एंगल दिख रहा है कितना दिया है, एंगल ए बी ई 108, 108 डिग्री। चलो ठीक है, ए ई 95 डिग्री है, ए ई मतलब ये जो आर्क पूरा दिख रहा है ए ई, ये कितना है 95 डिग्री है। चलो ठीक है, हमें डीसी निकालना है, डीसी मतलब ये वाला, ये डीसी को कैलकुलेट करना है। तो चलो फटाफट से इसको भी कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मेरे को अगर डीसी निकालना है यहाँ पे तो दिमाग क्या लगेगा, थोड़ा सा भी ध्यान लगाओगे तो दिमाग आपका लगेगा कि सबसे पहले कि मेरा जो दोनों के दोनों जो कॉर्ड है वहां पे क्या हो रहा था, इसके पहले के एग्जांपल में क्या हो रहा था कि जो दोनों के दोनों कॉर्ड थे वो बाहर जाके एम पॉइंट पे मीट हो रहे थे, मतलब एक्सटर्नली कट हो रहे थे। यहाँ पे क्या हो रहा है, इंटरनली टच हो रहे थे, क्योंकि देखो ये जो ए, एसी वाला जो कॉर्ड है, कॉर्ड एसी एंड कॉर्ड जो है दूसरा वाला जिसका नाम है डीई, ठीक है, ये दोनों के दोनों टच हो रहे हैं, आर टचिंग एट पॉइंट, कौन से पॉइंट पे टच हो रहे हैं भैया, बी पे टच हो रहे हैं, लेकिन इंटरनली टच हो रहे हैं। तो ये दोनों एक दूसरे को इंटरनली क्या हो रहे हैं, टच हो रहे हैं, जिसके वजह से क्या होगा कि मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरा जो एंगल रहेगा कौन सा वाला जो बन रहा है, कौन सा बन रहा है, एंगल एबीई बन रहा है, करेक्ट है। तो एंगल एबीई दोनों के वजह से जो बन रहा है वो क्या होगा, हाफ ऑफ, ठीक है, हाफ ऑफ किसके वजह से रहेगा, यहाँ पे दोनों के एडिशन के वजह से आएगा। तो एई और डीसी जो है यहाँ पे, एई और डीसी जो एंगल है इसके एडिशन के वजह से आएगा। तो आर्क एई, देखो जब एक्सटर्नली टच हो रहा था तो वहां पे माइनस करना पड़ा था, ठीक है ना, दोनों अपोजिट आर्क को, लेकिन यहां पे क्या हो रहा है, इंटरनली टच हो रहा है, तो ये दोनों के दोनों आर्क क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। तो measurement of arc AE plus measurement of arc कौन सा है भैया, डीसी, करेक्ट है, यही है ना, मेजरमेंट ऑफ आर्क डीसी, ठीक है। अब इन दोनों को प्लस कर दो तो एंगल एईबी पहली, एबीई पहली बात तो पता है मुझे 108 डिग्री दिया हुआ है, तो 108 degree is equal to 1/2 bracket में एई का कितना है, एई, एई भी दिया हुआ है हमें, देखो कितना दिया हुआ है एई का वैल्यू, एई का वैल्यू 95 दे रखा है उन्होंने, तो 95 प्लस आर्क डीसी का वैल्यू मुझे पता नहीं, उल्टा निकालना है, तो ये वैसे का वैसे ही रहेगा, तो मेजरमेंट ऑफ आर्क जो है डीसी नाम का वो वैसे का वैसे ही रहेगा, ठीक है, समझा, समझ में आ रहा है। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या कर सकता हूं, यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे ये टू को ना उधर भेज देता हूं तो क्या हो जाएगा, ये टू उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये जो 108 है ये कितना बन जाएगा दोस्तों, ये 108 बन जाएगा 216, टू मल्टीप्लाई बाय 108 मतलब डबल हो जाएगा, तो ये बन जाएगा 216 इज इक्वल, <coughs> माफ करना, ठीक है, इज इक्वल टू, ये देखो टू मल्टीप्लाई बाय 108 कितना हो जाएगा 216 इज इक्वल टू, ये 95 अकेला रहेगा वहां पे, plus measurement of arc DC, मुझे चाहिए ये वैल्यू, तो इसको इधर ही रखूंगा, 95 को उधर भेज दूंगा तो ये हो जाएगा 216 minus 95 is equal to measurement of arc DC, ठीक है, सॉरी एक सेकेंड, आर्क डीसी ना, आर्क डीसी करेक्ट है, मुझे ये वैल्यू चाहिए तो इसको सीधा कर देता हूं, मतलब इसको इस तरफ ले लेता हूं, तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ पे कि therefore measurement of arc DC is equal to 216 में से 95 माइनस कर दो, तो 216 में से 95 माइनस होगा तो कितना बचेगा दोस्तों, 16 में से 16 में से 5 गया 1, और यहाँ पे टू, ठीक है, टू बचेगा और यहाँ पे वन, तो 121 आ गया, बराबर। तो यहाँ पे पास हमारे पास वैल्यू आ गया कि मेजरमेंट ऑफ आर्क डीसी जो हमें पूछा था, इसका वैल्यू, इसका वैल्यू जो पूछा था वो आ गया 121 डिग्री। जी हाँ दोस्तों, कितना बेहतरीन तरीके से और क्लियर तरीके से हमने इसका वैल्यू जो है वो निकाल लिया है, करेक्ट है। तो और कुछ बचा है क्या इसमें, और कुछ बचा है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं बचा है। तो हमें एक ही चीज पूछा था आर्क डीसी, जो कि हमने बिल्कुल बेहतरीन तरीके से इसको निकाल लिया, करेक्ट है, सिंपल है, हो गया। तो बस यही है दोस्तों हमारा वीडियो कंप्लीट। कितना सिंपल था। तो चार के चार एग्जाम्पल जो बचे हुए थे इस प्रैक्टिस सेट के, हमने बिल्कुल आसानी से आप लोग को सॉल्व करके बता दिए हैं। तो इसका मतलब इसी के साथ हमारा जो प्रैक्टिस सेट नंबर 3.4 जो है ये हो चुका है पूरा का पूरा कंप्लीट। जी हाँ दोस्तों, अच्छे तरीके से कंप्लीट हो गया है। अब जो भी बचे कुछ टॉपिक्स है इस चैप्टर में वो आने वाले लेक्चर्स में हम आपको पढ़ा देंगे और ये चैप्टर भी पूरी तरीके से कंप्लीट बहुत जल्द हो जाएगा। उसके आगे के जो भी चैप्टर्स है वो सभी चीज वैसे तो कंप्लीट है, व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस प्रेजेंट है, आप पढ़ाई करते रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये डिजिटल बोर्ड वाले वीडियोस भी इसके आगे के आते रहेंगे कंटिन्यूअसली। और टेंशन मत लेना, एक और चीज आपके लिए स्ट्रैटेजी वीडियो प्रिपरेशन चालू है, बहुत बेहतरीन तरीके से एक स्ट्रैटेजी वीडियो आएगा बोर्ड एग्जाम्स के लिए, और बोर्ड एग्जाम्स के पहले ही आप लोग को लाइव रिवीजन भी करवाया जाएगा, तो बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है, करेक्ट है। चलो आज के लिए फिर ये वीडियो यहाँ पे स्टॉप होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कॉमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.